मेरा सवाल अध्यक्ष महदय वन मंत्री जी से है कि क्या अभी जो कैम्पा मद्ध के अंतरगत जून 2020 से 2030 के मद्ध में लेंटाना उल्मोनना और नर्वा विकास कारके जो भुखतान हुए हैं स्रमिकों के वो उनको बैंक के माध्धम से मैंने पूछा था भुखतान हुआ है नहीं और दूसरा ये था कि उसमें जो प्रमानक जो दर्सित किये गए हैं स्रमिकों के नाम आप क्या उसमें उनको रासी हस्तांतरित की गई है और तीसरा ये था कि उस परिछेतर अधिकारियों द्वारा प्रमानकों में से दर्सित स्रमिकों से भिन ब्यक्तियों के नाम से रासी आहरन किया गया है और चौथा ये था कि क्या सासनुक प्रकरण की जाच पुलिस आर्थिक अपराद अनुसंधान ब्यूरो से करा कर दोसियों कड़ी सजा दिलवाएगी परंतु अधक्ष महदे इसमें जवाब इतना सौट में आया है जी हाँ जी नहीं नहीं और प्रस काम भी उस समय हुए हैं जब कोवीट काल चल रहा था और कोवीट काल में जब सारे चीज बन थे उस समय इन कामों को वहां करना और मूल रुप से जो जवाब आया है कि उसमें जो भुकतान जो किया गया है वो नगत भुकतान किया गया है और जबकि भारदरसिता के लिए ब्रस्टासार से बचने के लिए ये हमारी पास जो स्रमिकों को भुक्तान करने का है वो बैंकों के मादम से भुक्तान किया जाना है तो ऐसा क्या कारण था ऐसा क्या परिस्थिती बनी कि उसको नगत भुक्तान करना पड़ा उन स्रमिकों को मेरा प्रस्थन ये है वन मंत्री कि पहले इन सवालों का जो मैंने पूछा है कि कितनी नगत भुखतान करने का दिखिया गया है तो क्या प्रावधान था उसके क्या नियम है और उसमें ऐसी क्या परिस्थितियां थी कि नगत भुखतान करना पड़ा मन्य अद्यच मोदे लेंटाना जो एक खर्पतवार है और लगबग 200 साल पहले जब ब्रिटिस यहां पर आये थे तब उन्होंने एक साउथ अमेरिका का जो उन्होंने का सुभधार हेज का उसका पौधा लेकर के आये थे और पूरे अपने बंगलों में सजाय करते थे लेकि जंगल में किस तरीके से पूरे जंगल को बरबाद करने के दिसाम में बढ़ गया पूरे देश की समस्या है मानि हमारे देश के प्रधान मंतरी जी की समस्या है और उसको निवारन के लिए उसको उन्मुलन के लिए जो योजना बनाई गई और उस योजना के तहत में 2022 तक हमारे इस सरगुज़ा वन विरित के छेत्रे में लगभग आठ हमारे वन मंडल हैं उन मंडलों में जो काम हुए और उस काम में लगभग हमारे एक लाग संतावन हजार साथ सो सड़सट हमारे सरमिकों का बैंक के मादेम से भुक्तान हुआ और लगभग 75,036 सरमिकों का नगद भुक्तान किया गया और ये नगद भुक्तान के संदर में माननी सदस्ने जानकारी पूछी है तो मैं सदन के संग्यान में लाना चाहूंगा अध्यच मोदे कि यदि ऐसे छेतर जहां पर बैंक के सिवाए अप्रयाप्त है या फिर जहां पर हमारे क्या जालते हैं सरमिक निवासरत हैं उसके पांच किलोमेटर के परिधी में एदि कोई बैंक इस्थापित नहीं है तो वहां पर कलेक्टर और वनमन लादिकारी के द्वारा नगद भुक्तान का निनना लिया जाता है अध्यच मोदे जिसमें हमारे वहां के सरपंच है पंच है या फिर वन समितियों के माध्यम से उनके उनको सरमिकों को भुक्तान किया जाता है और इस कारे के माध्यम से जो जंगलों का को बचाने के दिसा में लगातार काम हुआ है और लगातार इस दिसा में हमारा लगभक पूरे प्रदेश के लगभक चार लाख हेक्टेर में ये आना के उन्मुलान का काम को को किया गया है अदक्ष महदे मैं मान्य मंत्री से जानना चाहूंगा यह जो आप आकड़े बताए 75,036 स्रमिकों का नगत भुगतान हुआ यह अदक्ष महदे चोटे आकड़े नहीं है 75,000 स्रमिक बहुत ज्यादा होते हैं और ऐसी कोई ले गए हैं और प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के जो जारा जो चालू किया गया था ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसके खाते नहीं है उसके बावजूद आज यही तरह स्रमिकों का नगत भुगतान किया गया है इसमें मान्य मंत्री जी चूकि यह अंग्रेज लोग तो गए अजाद हो गए लेकिन जो लेंटाना छोड़ गए उसका अभी तक नहीं कर पाए हैं लेकिन उस लेंटाना के माध्धम से बाकी चीज का उन्मुलों हो रहा है मुझे लगता है तो क्या यह स्रमिक जिनको पाए 75,000 36 रमिकों को जो नगत भुगतान किया गया और उसमें जो ऐसे क्या परिस्तितियां थी कि उसको कितनी रास्ती ऐसी बनती है जिसको ऐसा भुगतान किया गया है देखिए प्रस्टन महादपुर्ण है और विशे भी महादपुर्ण है लेंटाना से रिलेटेट भी है दूसरा स्रमीकों का प्रेमेंट महानी प्रिधार मंतिजी के मंसा कहने शुरूप बैंक के मादधम से जाना चाहिए तो मैग्सिमाम प्रेमेंट सभी विभाग में जो विवस्ता है उस विवस्ता को दूरूस करने गिरुवत है नगत भुकतान से बचना चाहिए मंतिजी भवीश में इस वकार ध्यान 2014 में जब इसका क्यालता है निर्देश जारी किया गया था जिसमें नगत भुकतान को लेकर के बहुत से जगह ऐसे हैं जहां पर अभी भी जंधनी ओजना के तहत में जो खाते खुलने चाहिए वो खाते इन छेत्रों में जहां पर नहीं है वहां पर खाता खुलवाएं और नगत जो राशी है वो देना बंद अभी हम लोग ने बंद भी किया है अद्देश मोदे डिवीटी के मारध्यम से हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिच कर रहे हैं कि हमारे जो भी राशी है वो डिवीटी के मारध्यम से जाए और आपके मारधसन में हम इस दिसा में आगे बढ़ेंगे अद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् बैंक नहीं है या उनके खाते निकलेते तो दुर भागे हमारा सरगुजा का और अध्यक्ष महुदे इसमें आपदा में आउसर ढूड़ा गया है इसलिए नगत भुकतान हुए है मैं मंत्री इससे चाहूंगा कि इसकी आप जांच करवा जितनी नगत भुकतान हुए कि आप कोई बैंक न हो तो वहाँ पर कलेक्टर और वन मंडला दिकारी के उससे वहाँ पर जो पंच है सरपंच है या वन समीतियों के अध्यच के माध्यम से उनके उपस्चिती में उनको नगत भुकतान देने का प्रौधान किया गया है मन्तरी जी मैं सारे भुकतान की जांच नहीं कह रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि जितने जो 75,000, 38 सरमिकों के जो भुकतान नगत हुए उसकी आप जांच करा दे और उस पे सरमिकों को जो उसका पैसा नहीं हुआ बंदर माठ हुई है वो दूद का दूद और पानी का पान है कि आप जांच कराएंगे मन्नी अध्यच को दे वर्तमान में नगत भुकतान बंद कर दिया गया है और जो वहाँ पर मन्नी सदर से चाहते है कहीं स्पेसिपिक के लिए जगा हो जहां पर उनको लगता है कि लिक्के दे देंगे आप जांच करा लिए चलिए राम कुआ ट मेरा प्रस्ण जल संसाधानी वाग का है